हाई गाइस तो कैसे हैं आप सब मैं आपका अपना दोस्त क्यानों डाकोर एक बार फिर से आप से विकार स्वागत करता हूँ आपके अपना यूट्यूब चैनल डिजाइनिंग पॉइंट पर तो गाइस आज की वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं फॉंट्स कर्व के ऊ इसलिए आज हम इस वीडियो के अंदर इन सारे पेजिस को एक साथ कर्व करेंगे वो भी सिर्फ एक ही कमांड के साथ और सबसे पहले तो मैं आपको यह समझा दो की फॉंट्स कर्व क्या होता है और इसकी जरूरत हमें क्यों पढ़ती है गाइस मेरे समझाने का मक्सर यहां एंड ब्रॉशर जो है अब अप्पूव हो चुका है उसके अंदर एवरीफिंग इस एब रूफ भाईदधा क्लाइंट अब उसका जो आगे का प्रोसेस है वो क्या होता है इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जाता हूं इस वीडियो में आपको सिखाने जा रहा हूं कैसे fonts को curve करना है और अब फाइल को प्रिप्रेस के लिए आगे hand over करना है तो इस situation के अंदर हम फाइल कब भेजेंगे जब हम उस फाइल के अंदर के सारे fonts को curve कर लेंगे इस लिए करना पड़ता है ताकि जब रिप्रेस की सेटिंग की जाए तो उसके अंदर कोई भी फॉंट जो है मिस ना हो अगर हम फॉंट को पहले ही कर देंगे तो फॉंट मिस होने का चांस ही नहीं रहेगा और fonts करने के लिए वैसे तो खाफी सारे तरीके हैं और इन तरीकों का अपने एसाब से खाफी सारे लोग जो है अलग-Alag यूज करते हैं, कोई मैनुली भी करता है, कोई आटोमेटिक भी करता है, तो गाइस सबसे ज़्यादा जो इजी प्रोसेस है वो है, आटोमेटिक का, इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिर्फ आटोमेटिक के बारे में बताऊँगा, क्योंकि बहुत ही इजी तरीका है, इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक कमांड देनी है, और आप पूरी फाइल के अराउंड 100-500 पेजस को एक बार में ही कर्व कर सकते हैं, त तो चलिए देखते हैं कि फॉंन को किस तड़ा से कर्व कर सकते है में तो चली जान को ओपन कर लेते हैं, यह हमारी है जो कि 304 MB की फाइल इस ओपन कर लेते हैम है है बारेर यहes जैने यह अहरे आपर हमारी फाइल जो है ओपनsanpeaktea- пока-मस्क एंदर टाक्स चेक करके यह जाएंगे यह यहां पर फिलोफ द इसके अंदर काफी साए जो है टेक्स्ट अबि और अब हम इनको जो है कर्व करेंगे सबसे पहले हम जाएंगे विंडो के अंदर टूल बार्स में मैक्रोज में मैक्रोज को यहां से स्टार्ट करेंगे अब हम यहां पर कर्णवर्ट औल कर्व पर क्लिक कर देंगे और इसको करेंगे रन अब हिए यहां पर दिखा रहा है कि हमें किस तरह से कर्व करना इसकंदर टैक्स शेप जो कि टैक्स गूरूप और पावर किलिप में वो भी कर्व हो जाएंगे और पेज नंबर एक से लेकी पेज नंबर 96 तक के से प्षाइल को यह तो देख्याइब पूरी फाइल के जो है फॉर्ट करण होगे हैं हमारे पास आपर पाइज नंबर 96 तक के प suchen हो चुके हम से चेक करेंगे कि फॉर्ट कर्व हो थो यह न ही है टेक्स में जाएंगे अर यह देखिजिआ यहां पर font 00 शोर है इसका मतलब है कि सारी फाइल के दो फॉंट्स है कर वो चुके हैं वह हम इसको Ctrl-Shift-S के साथ Save as करेंगे और यहां पर हम इसका वर्जन में कम कर सकते हैं वर्जन चलिए हम यहां पर 17 कर देते हैं और यहां पर फाइल का नाम हम कर्व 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 करके सेब कर देते हैं तो हमारी फाइल जो है अब यहां पर सेब हो रही है जिसके फॉंट हमने कर्व किये हैं तो गैस यह था आसान सा तरीका इसको यूज करके हम पूरी फाइल के on waskud कर सकते हैं इसमें मेन्यूलि काम नहीं करना है सिर्फ Allan का यूज करना है और पूरी फाइल कर कि चेक करते हमारी तोनों फाईले आ यह हमारी कर वाली अगए हमारी बिना करव वारी 100 और देखे फॉर्ण करने के बाद इसका साइज कुछ कम हो गया है यह तो क्या 90 MB की है हमारी पहले वाली फाइल 304 MB है